जय हिंद दोस्तों, मैं अतुल कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel KSDtechnical में। आज हम एक फ्रिज देखने आए हैं जिसके बारे में आज आपको दिखाएंगे कि क्या कमी है। कस्टमर ने बुलाया है, फुल्ली डेड है। तो चलिए हम चेक करके बताते हैं इसमें कहाँ गड़बड़ी है, किस कारण से ये चल नहीं रही है। तो चलिए पहले कंप्रेसर के पास में दो कंपोनेंट लगते हैं, उसकी चेकिंग करेंगे पहली बार।
तो ये होता है O L P and relay, मतलब ये जो दोनों कंपोनेंट आप नीचे देख रहे हैं कंप्रेसर में लगते हैं, इसे एक ओ एल पी, इसे ओ एल पी कहते हैं और दूसरा रिले, जो कि कॉमन और रनिंग स्टार्टिंग में लगता है तीनों पिनों में कंप्रेसर के। तो अभी हम कंप्रेसर चेक कर लिए हैं, कंप्रेसर पूरी तरीके से हमारा कंप्रेसर सही है। और ये ओ एल पी है, ओ एल पी को हम चेक कर लिए हैं, ये भी सही है। ये ओ एल पी जो है हमारा पूर्णतया सही है और रिले भी हमारा पूर्णतया सही है। तो अभी हम देखते हैं इसमें कहाँ गड़बड़ी है, किस कारण से ये हमारा चल नहीं रहा है। यदि कंप्रेसर चलेगा तभी कूलिंग करेगी। तो चलिए देखते हैं। ये हमारा होता है थर्मोस्टेट, यदि थर्मोस्टेट गड़बड़ रहेगा तब भी नहीं चलेगा। तो आपको करना क्या है, यदि थर्मोस्टेट कभी चेक करने जाएँ, ओ एल पी रिले सही है, यदि थर्मोस्टेट को चेक करना है तो थर्मोस्टेट डायरेक्ट कर दें। देखिए किस तरह से हम डायरेक्ट कर दिए, मतलब दोनों पिनों पे लगे वायर को आपस में जोड़ देना है, मतलब टच करवा देना है, शॉर्ट कर देना है। इसके बाद चलाकर फ्रिज देखना है, यदि चल जाती है तो ये समझ लेना है कि अपना ये गड़बड़ है, थर्मोस्टेट आपका गड़बड़ है। बाकी कंप्रे ये जो है सिंगल डोर फ्रिज में कुछ और कंपोनेंट नहीं लगते हैं। ओ एल पी रिले में अगर करंट जाएगा तो हमारा कंप्रेसर चलेगा, यदि कंप्रेसर चलता है तो कूलिंग करेगा। तो चलिए ये तो क्लियर हो गया है कि ये थर्मोस्टेट यहाँ गड़बड़ है, तो इसे चेंज कर।